हेलो, पिछली वीडियो में हमने JavaScript में if statement, if else statement, if else if statement और स्विच statement के बारे में जाना। आज हम इस वीडियो में looping statement ये क्या होती है इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे looping statement इसकी डेफिनेशन के बारे में जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, जब प्रोग्राम में हमें किसी प्रक्रिया को बार बार दोहराना होता है तब हम looping कंट्रोल statement का प्रयोग करते हैं। लूप का उपयोग बार बार कोड के एक ही ब्लॉक को एग्जीक्यूट करने के लिए किया जाता है जब तक कंडीशन पूरी ना हो जाए। समय और प्रयास को बचाने के लिए एक प्रोग्राम के भीतर दोहराए जाने वाले कार्य को ऑटोमेटिक रिपीटेटिव करने के लिए हम लूप चलाते हैं। तो यहाँ पे हम सीखेंगे कि लूप कितने प्रकार का होता है, इसके बारे में जानेंगे। The JavaScript looping structure are, यहाँ पे फर्स्ट है फॉर लूप, सेकंड है वाइल लूप, थर्ड है do while loop. तो यहाँ पे JavaScript में ये लूप होते हैं, इनको हम आगे डिटेल में एक एक करके जानेंगे। तो इस वीडियो में हमने looping statement, इसकी डेफिनेशन और इसके कितनी टाइप्स होते हैं इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।